आज का हमारा पहला प्रश्न है कि बालक कृष्ण वृंदावन जाने को लालायित क्यों हैं? बालक कृष्ण वृंदावन जाने के लिए इसलिए लालायित हैं क्योंकि वह वृंदावन में अनेक प्रकार के फलों को अपने हाथों से तोड़ करके खाना चाहते हैं। दूसरा हमारा प्रश्न है, गोचारण हेतु जाने के लिए कृष्ण क्या तर्क देते हैं? गोचारण हेतु जाने के लिए कृष्ण तर्क देते हैं कि माँ मुझे तेरी सौगंध है कि मुझे ना तो गर्मी लगती है, ना ही भूख प्यास सताती है, मैं तो गोचारण के लिए अवश्य जा। तीसरा हमारा प्रश्न है, यशोदा अपने आप को कृष्ण की धाय क्यों कहती है? यशोदा ने कृष्ण को जन्म दिया था, उन्होंने केवल उनका पालन पोषण किया था, इसलिए वह स्वयं को कृष्ण की धाय कहती हैं। सुर के बालकृष्ण के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कर रहे हैं। इसमें पहला प्रश्न है, यशोदा ने कृष्ण को वन की क्या-क्या कठिनाइयाँ बताई? यशोदा ने कृष्ण को वन की निम्नलिखित कठिनाइयाँ बताई। नंबर एक कि वन बहुत दूर है, तुम छोटे-छोटे पांव से चलकर कैसे जाओगे? दूसरे, वन से घर लौटते हुए रात हो जाती है। तीसरे, अतः घर से जाओगे और रात को घर लौटोगे, भूख प्यास से व्याकुल हो जाओगे। चौथा, धूप में गायों के पीछे पीछे घूमते रहने के कारण तुम्हारा कमल के समान कोमल शरीर मुरझा जाएगा। माता ने ये कहा उन्हें। उसके बाद प्रश्न आता है कि बालकृष्ण को देखकर माता यशोदा के हृदय में कौन-कौन सी अभिलाषाएं जागती हैं? बालकृष्ण को देखकर माता यशोदा के हृदय में कई अभिलाषाएं जागती हैं, जैसे कृष्ण घुटनों के बल चलें, उनके दूध के दो दांत निकलें, तोतली बोली में वे नंद को बाबा और उन्हें माता कहकर पुकारें, आंचल पकड़कर बाल हट करें, अपने हाथों से थोड़ा-थोड़ा खाकर अपना मुख भरें, सभी दुखों को दूर करने वाली अपनी मधुर हंसी बिखेरें। फिर प्रश्न आता है कि यशोदा ने देवकी को क्या संदेश भेजा? यशोदा ने देवकी के संदेश में कहा कि मैं तो कृष्ण का पालन पोषण करने वाली धाय हूँ। मैं तुमसे विनती करती हूँ कि तुम बालक कृष्ण पर ममता दया करती रहना, उसके प्रति कठोरता का व्यवहार मत करना। श्री कृष्ण को प्रातःकाल माखन रोटी अच्छी लगती है, इसलिए उसे प्रातःकाल माखन रोटी ही देना। वह बड़ी मुश्किल से स्नान करता है, तुम उसकी सभी फरमाइशों को पूरा करके उसे स्नान के लिए मनाना, तभी वह तेल, उबटन और गर्म पानी से स्नान करेगा। अर्थात उसकी रुचियों और आदतों का ध्यान रखना। कृष्ण संकोची स्वभाव का है, वह अपने मुख से कुछ भी नहीं कहेगा। देवकी, तुम्हें ही उसकी रुचियों और आदतों का ध्यान रखना पड़ेगा। इस प्रकार से माता संदेश भेजती हैं।